अध्याय बयालीस, आभार का कमल। प्राचीन श्रावस्ती नगर, अचिरावती नदी के किनारे बसा हुआ, में गौतम बुद्ध की शिक्षाएं प्रसिद्ध थी। यह नगर अपने शांतिपूर्ण मोनास्ट्रियों के लिए जाना जाता था, जहां साधुसंत और सत्य के खोजने वाले लोग आवश्यक ज्ञान प्राप्त करने के लिए एकत्र आते थे। एक सुनहरी सुबह, जब सूर्य श्रावस्ती पर स्वर्णिम प्रकाश डाल रहा था, एक विनम्र किसान नामक धर्मा ने Jetavana Monastery की ओर अपनी यात्रा की। धर्मा ने सुना था कि बुद्ध की शिक्षाएं और मोनास्ट्री के शांतिपूर्ण बगीचों से गहरे ज्ञान का जल बह रहा था। जब धर्मा मोनास्ट्री के पास आया तो उसने इस जगह को घेरने वाली शांति का अचंभा किया। वहां के साधुओं की प्रशमना में मंत्रों की ध्वनि गूंथी थी और खिलते हुए कमल के फूलों की महक हवाओं में उड़ रही थी। कहा जाता था कि बुद्ध खुद ही मोनास्ट्री के मुख्य आंगन में एक विशाल बोधि वृक्ष की छाया के नीचे शिक्षा देते थे। धर्मा उम्मीदों से भरा हुआ दिल लेकर आंगन में प्रवेश किया और बोधि वृक्ष के नीचे बैठे बुद्ध को देखा, जिनके चारों ओर साधुओं और सत्य के खोजने वालों का समूह था। उनकी उपस्थिति एक शांति और दया की भावना को प्रकट कर रही थी, जो प्रतिदिन की जीवन की परलौकिक चिंताओं को पार करने का ज्ञात हो रहा था। बुद्ध ने चार आदर्श सत्यों की बात की: पीड़ा का सत्य, पीड़ा का कारण, पीड़ा का अंत और पीड़ा के अंत के पथ का। उनके शब्दों की तरह वे एक कोमल नदी थे जो सुनने वालों के दिलों के माध्यम से बहती थी, जिसमें दर्द से मुक्ति की वादना थी। धर्मा ने अपनी आंखों में चमकती हुई आंसुओं के साथ बुद्ध की शिक्षाओं को सुना। उसने समझ लिया कि जो भार वह एक किसान के रूप में उठाता था, मेहनत, चिंताएं और कठिनाइयां, वो केवल दुख के आपसी अनुभव का एक छोटा सा हिस्सा था। उसने अधिक जानने की इस प्रक्रिया के पथ पर अपने मन में एक गहरी इच्छा महसूस की। शिक्षा के बाद धर्मा ने आदर सहित बुद्ध के पास जाकर उनके सामने झुककर कहा, आशीर्वादित महान, मैं धर्मा हूँ, जीवन की पीड़ा से बोझिल किसान। आपकी शिक्षाएं ने मेरी आंखों को पीड़ा की प्रकृति और उसके अंत के पथ के प्रति खोल दिया है। कृपया मुझे इस पथ पर मार्गदर्शन करें। बुद्ध एक शांत हंसी के साथ अपना हाथ बढ़ाया और कहा, धर्मा, तुम्हारी खुलापन और सीखने की इच्छा मुक्ति के मार्ग पर पहले कदम है। Jetavana Monastery में रहो और मैं तुम्हें ज्ञान और करुणा के मार्ग में सिखाऊंगा और मार्गदर्शन करूंगा। धर्मा ने सहमति दी और वह मोनास्ट्री में रहने लगा। बुद्ध की शिक्षाओं को अपनाने का समर्पण करते हुए उसने ध्यान और सचेतनता की प्रैक्टिस सीखी और।
दिनों महीनों में बदलने लगे उसका मन और मनसा। एक सुबह जब धर्मा बोधि वृक्ष के नीचे ध्यान में बैठा था, उसने एक गहरी सूझब अनुभव किया। उसने देखा कि आभार दिल के भीतर कमल के फूल की तरह होता है। जीवन की चुनौतियों और कठिनाइयों के बीच भी उसने समझ लिया कि आभार को अस्तित्व की सामान्य आशीर्वादों के लिए पैदा करने के रूप में पालन करके हम दुख के बीच भी खुशी और संतोष पा सकते हैं। इस नई समझ के साथ धर्मा ने बुद्ध के पास जाकर अपना आभार व्यक्त किया। उसने कहा, आशीर्वादित महान, आपका ज्ञान मेरे जीवन में प्रकाश की एक दीपक बन गया है। मैं आपकी दिखाई गई पथ के लिए कृतज्ञ हूँ, क्योंकि इसने आभार का कमल मेरे दिल में खिल दिया है। बुद्ध सराहना के एक इशारे के साथ जवाब दिया, धर्मा, आभार एक कीमती गुण है जो दिल को खोलता है और हमें उन खूबियों और आशीर्वादों को दिखता है जो हमारे चारों ओर है। यह वह कमल है जो सबसे कीचड़ी पानी में खिल सकता है। शुद्धता और खुशी को लाकर धर्मा ने चुना कि वह Jetavana Monastery में रहें। अपने ध्यान और सचेतनता के अभ्यास को जारी रखते हुए उसने आभार की शिक्षा को दूसरों के साथ साझा किया। उन्हें याद दिलाया कि दुख के बावजूद भी हमारे पास आभारी होने के बहुत सारे आशीर्वाद हैं। समय के साथ श्रावस्ती के लोग धर्मा को कमल धर्मा के नाम से जानने लगे, जो उसके ज्ञान और आभार के कमल की वृद्धि को प्रतिबिंबित करता था। उसकी मौजूदगी और उसकी शिक्षाएं सभी को तासाल और प्रेरणा देने वाली थी जो उसके संदर्भ में आते थे। और इसी तरह आभार का कमल की कहानी ने हमें यह याद दिलाया कि जैसे कि धर्मा, हम अपने दिलों में आभार को पैदा करते हैं, जीवन की चुनौतियों के बीच भी हम खुशी और संतोष पा सकते हैं और हमारे दिल पूरी सुंदरता के साथ कमल की तरह खिल सकते हैं। कहानी का सिख। आभार का कमल हमें शिक्षा देती है कि हमारे दिलों में आभार को पैदा करने के बावजूद जीवन की चुनौतियों के सामने खुशी, संतोष और परिवर्तन आ सकता है, जैसे कि कमल की मुदिया की तरह आभार सबसे कठिन परिस्थितियों में फूल सकता है, जो हमें उन आशीर्वादों और सौंदर्य को सराहने की अनुमति देता है जो हमारे चारों ओर है।